जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel railway तक में। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं रेलवे के assistant loco pilot यानी कि ALP का जो सैलरी स्लिप होता है उसमें रेलवे एम्प्लॉयज़ को क्या-क्या अलाउंसेस दिए जाते हैं, कितना बेसिक पे होता है, house rent allowance, dearness allowance और सबसे महत्वपूर्ण किलोमीटर अलाउंसेस के बारे में समझेंगे। तो अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब railway तक और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि आप सभी देख सकते हैं, ये south western railway Mysore division का पे स्लिप है। रेलवे में वर्तमान समय में डिजिटल पेमेंट पे स्लिप दिया जाता है, जो कि प्रत्येक रेलवे एम्प्लॉय को रेस एक ऐप है प्ले स्टोर पर, उस पर शो किया जाता है। इस रेस ऐप में रेलवे एम्प्लॉय का पूरा बायोडाटा और सैलरी से रिलेटेड सभी जानकारी उपलब्ध होती है। इसी रेस ऐप में रेलवे एम्प्लॉयज़ का एनपीएस, अलाउंस, हॉलीडे, लीव, वो सभी जानकारी एक ही ऐप में मिल जाएगी। इसके बाद बात करते हैं रेलवे एम्प्लॉयज़ की जो पे स्लिप होती है उसमें क्या-क्या जानकारी दिखाई जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टार्टिंग में जनवरी 2022 के लिए ये पे स्लिप थी। इसमें कर्मचारी की संख्या यानी कि पीएफ नंबर शो किया जाता है। इसके बाद रेलवे एम्प्लॉयज़ का जो नाम होता है वह वहाँ पर शो किया जाता है। इसके बाद रेलवे एम्प्लॉयज़ किस डेसिग्नेशन में कार्य करता है, वह ALP है तो वह शो किया जाएगा। इसके बाद ALP इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट में आता है तो वह यहाँ पर शो किया गया। assistant loco pilot जिस स्टेशन पर नियुक्त किया जाता है वहाँ का स्टेशन कोड दिया जाता है। इसके बाद उसी स्टेशन का बिल यूनिट और रेलवे एम्प्लॉयज़ का जो आधार संख्या होती है वह यहाँ पर शो की जाती है। इसके बाद बात करें तो रेलवे एम्प्लॉयज़ का जो डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर शो किया जाता है। जैसे कि आप सभी को पता होगा कि ALP assistant loco pilot भारतीय रेलवे में पे लेवल टू का कर्मचारी होता है तो वह यहाँ पर शो किया गया है। रेलवे एम्प्लॉयज़ की सैलरी में प्रत्येक वर्ष इंक्रीमेंट लगता है, जो इस सैलरी में आप देख सकते हैं कि रेलवे एम्प्लॉयज़ का नेक्स्ट जो इंक्रीमेंट है वह एक सात दो हज़ार बाईस को लगेगा। इसके बाद रेलवे एम्प्लॉयज़ का जो मोबाइल नंबर है वह यहाँ पर शो किया जाता है। इंक्रीमेंट डेट साल में जनवरी माह में अथवा जुलाई माह के स्टार्टिंग में ही लगता है, जो कि साल में एक बार लगेगा।
इसके बाद बात करते हैं तो रेलवे एम्प्लॉयज़ के जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग होती है वह यहाँ पर शो की जाती है और नेक्स्ट पीएफ अकाउंट नंबर जो कि 11 डिजिट का होता है, रेलवे एम्प्लॉयज़ का एक बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके बाद रेलवे एम्प्लॉयज़ को जो पेमेंट किस मोड में की जाती है वह यहाँ पर शो किया जाता है। जिस बैंक में उसका खाता है वह यहाँ पर शो किया जाता है। इसके बाद उस अकाउंट, बैंक अकाउंट का खाता नंबर और रेलवे एम्प्लॉयज़ का जो पैन कार्ड नंबर होता है वह यहाँ पर शो किया जाता है। इसके बाद आगे बात करते हैं रेलवे एम्प्लॉयज़ का जो लीव बैलेंस है एक एक दो हज़ार बाईस के अनुसार वह कितना है। तो जैसे कि आप सभी देख सकते हैं औसत वेतन अवकाश यानी कि L A P forty five days balance है। इसके बाद आगे बात करें तो L H A P twenty eight balance है। एल एच ए पी प्रत्येक वर्ष ट्वेंटी दी जाती है और वहीं एल ए पी प्रत्येक वर्ष तीस दी जाती है। जनवरी माह में टोटल थर्टी फर्स्ट डे होते हैं, जिसमें कि रेलवे एम्प्लॉयज़ को थर्टी फर्स्ट डे के हिसाब से पेमेंट दी गई है, जो कि तिरतालीस हज़ार सात सौ आठ रुपये बनी है। इसमें से कुछ कटौतियाँ की जाती हैं जो कि तीन हज़ार आठ सौ इक्कीस है। इन सभी के बारे में हम अभी विस्तार पूर्वक बातें करेंगे। इन सभी को कट करने के बाद रेलवे एम्प्लॉयज़ को जो इन हैंड सैलरी दी जाती है वह thirty nine thousand eight eighty seven rupees है, यानी कि रेलवे एम्प्लॉयज़ को मंथ के एंडिंग में उनचालीस हज़ार आठ सौ सैंतासी रुपये बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर दिए जाएंगे। इसके बाद विस्तार से बात करते हैं तो अर्निंग में रेलवे एम्प्लॉयज़ को क्या-क्या अलाउंसेस दिए जाते हैं उन सभी के बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले है बेसिक पे, जो कि स्टार्टिंग में उन्नीस हज़ार रुपये होता है। इंक्रीमेंट लगने के बाद यह अभी वर्तमान में बीस हज़ार पाँच सौ रुपये है। नेक्स्ट अलाउंस की बात करते हैं डियरनेस अलाउंस, जो कि महंगाई भत्ता होता है, वर्तमान में आठ हज़ार दो सौ बासठ रुपये दिया गया है, जो कि इस टाइम बेसिक पे का अड़तीस परसेंट डियरनेस अलाउंस दिया जाता है। हाउस रेंट अलाउंस तीन कैटेगरी में दिया जाता है, एक्स सिटी, वाई सिटी और जेड सिटी के अनुसार यह नौ, अठारह और सत्ताईस परसेंट बेसिक का पे किया जाता है। जैसे कि ग्रामीण क्षेत्रों के स्टेशनों पर नौ परसेंट, मध्यम वर्गीय शहरों में अठारह परसेंट और मेट्रो महानगरों में यही पेमेंट सत्ताईस परसेंट बेसिक का दिया जाता है। इसके बाद ट्रांसपोर्ट अलाउंस जो कि ग्यारह सौ उन्यासी रुपये दिया गया है, यह निश्चित रहता है। इसके बाद अब बात करते हैं ALP को जो किलोमीटर अलाउंसेस दिए जाते हैं वह किस हिसाब से दिया जाता है। तो ALP जो कि उन्नीस हज़ार बेसिक पे के अंतर्गत आते हैं उनको थ्री पॉइंट सेवन सिक्स प्रति किलोमीटर के हिसाब से रनिंग अलाउंस पे किया जाता है। वहीं चौबीस सौ ग्रेड पे पर जो सीनियर ALP लोग आते हैं उनको थ्री पॉइंट एट वन के हिसाब से प्रति किलोमीटर रनिंग अलाउंस दिया जाता है। सीनियर एएलपी के नेक्स्ट प्रमोशन की तो उनको प्रमोशन में गुड्स गार्ड गुड्स ट्रेन का Loco Piolet बना दिया जाता है, जो ग्रेड पे बयालीस सौ रुपये होता है। इनको प्रत्येक किलोमीटर के अनुसार 5.20 यानी प्रति किलोमीटर के हिसाब से रनिंग अलाउंस दिया जाता है। नेक्स्ट अलाउंस की बात करते हैं तो allowance in lieu of kilometre H R Q three ninety seven rupees पे किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट है सेल अलाउंस, जो कि सिग्नल एक्सचेंज के लिए आपने देखा होगा Loco Piolet और गार्ड के पास एक ग्रीन और रेड कलर की लाइट होती है, जिसमें कि सेल से चलने वाली वो लाइटें होती है। उसके लिए रेलवे में गुड्स गार्ड और Loco Piolet को सेल अलाउंस दिया जाता है, जो कि इस महीने में एक सौ पाँच रुपये दिया गया है। वहीं लीव अलाउंस की बात करें तो ये सिर्फ रनिंग स्टाफ को ही दिया जाता है, जिसमें कि एएलपी लोगों को दो हज़ार पाँच सौ उन्यासी रुपये इस मंथ में पे किया गया है, जो कि बेसिक पे का लगभग एक से सवा परसेंट के हिसाब से दिया जाता है। और नेक्स्ट अलाउंस की बात करें तो नाइट ड्यूटी अलाउंस भी दिया जाता है, जो कि प्रत्येक कर्मचारी द्वारा आठ घंटे की नाइट में ड्यूटी करने के बाद एक यूनिट के हिसाब से नाइट ड्यूटी अलाउंस दिया जाता है, जिसमें कि सभी ग्रेड पे के अनुसार अलग-अलग यूनिट का अलग-अलग प्राइस होता है। इसके बाद बात करें कटौतियों के बारे में तो रेलवे इंश्योरेंस स्कीम का तीस रुपये कट हुआ है। वहीं सोशल सिक्योरिटी स्कीम का हंड्रेड रुपीज़ और न्यू पेंशन स्कीम यानी कि एनपीएस का तीन हज़ार चार सौ इक्यानवे रुपये और स्टेट गवर्नमेंट को जो टैक्स लगता है उसका टू हंड्रेड रुपीज़ कट किया गया है। इन सभी डिडक्शन के बाद रेलवे एम्प्लॉयज़ को जो नेट सैलरी उसके इन हैंड में जाती है वह उनचालीस हज़ार आठ सौ सैंतासी रुपये है। इन सभी के अलावा रेलवे एम्प्लॉयज़ को और भी अलाउंसेस दिए जाते हैं, इसके जैसे कि national holiday allowance, dear uniform allowance भी दिया जाता है, जो कि प्रत्येक वर्ष साल में एक बार दिया जाता है, जिसमें कि पाँच हज़ार रुपये दिए जाते हैं। इसके अलावा भी आपके मन में किसी तरह का डाउट है तो वह आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब railway तक और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। इससे अधिक जानकारी के लिए आप मेरे चैनल पर और भी रेलवे से रिलेटेड वीडियो को देख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।